हाई गैस कैसे हैं आप सब लोग अच्छे और अच्छे बने रहना तो जैसी कैस अभी बज रहे हैं सुभे के 5 और हाँ बहुत टाइम से वीडियो नहीं डाल पा रहा और नहीं कोई अनॉसमेंट कर पानों जो कि मैंने गीववे का बोला था बट आज मैं गीववे का अनॉसम तो बेसिकली मैंने दो बैट का अनॉसमेंट करना एक यूटूब के था और एक इंस्टाग्राम का उसके साथ मैं आपको यह भी बताऊंगा कि जो नए बैट होगा उसे केर कैसे करना है बाट लोग नए बैट को केर नहीं कर पाते हैं तो इसी वेसे उस बारे में बात करें तो आई यह स्टार्ट करते हैं तो देखी गईज यह है वो दोनों बैट बट इसी का गीवर में होगा और यह मैं कुल अपने पास रखूंगा और हाँ जो दूसरा बैट था हो स्पार्टन का जो कि आप लोग ने देख रखा है दो बैट उसके भी हैं लेकिन इसमें से एक जाएगा बट वो दोनों यूस हो चुके हैं एक मैंने पहले बताते हैं कि वह स्टॉक लगा और अच्छे खासे स्टॉक होंगे तो यूटूब वालो को मिलेगा यह जो ब्रैंड न्यू बैट है जिसके भी तब पनी भी निकली है वह इंस्टाग्राम वालों में से किसी को तो अब थोड़ी दिल में उसका बताऊंगा उससे पहले यह बताऊंगों का वो बैट की केर जए कर दी तो चलिए अब पहले बात कर लेते हैं कि बताब बैट को स्ट्रॉं कैसे रखना है नए बैट केरिंग कैसे करनी है तो पहली बास सबसे पहले आपको यह ध्यान रखन नहीं है सिर्फ नॉक करना उसको और मतलब दिन में आप अराम से सकतर या असी बाल नॉक करें दो या तीन दिन के अंदर बैट अच्छे से नॉक हो जाता है तो वो ध्यान रखें और हां सबसे अच्छी बात ज़रूरी बात यह है कि आप बेकार ऑईल यूस ना करें बहु नॉक करें तो इसलिए भात लोग यह सोचते हैं कि एक नया बैट आया तो थवड़ा सा रहने देतें उसे बड़ ऐसा नहीं है उसे नया बैट जैसे है उसे नॉकिंग करना जितना नॉक करोंगे उत्तरा जादा अच्छा बैट खिलेगा अच्छी तो इसलिए ध्यान रख करना और कुछ जादा माइन नहीं रखता है बैट के लिए हाँ ध्यान रिखना पानी से बचा के रखना तो वह बहुत जादा सही रहेगा बाकी जो गर्स चड़ने होते हैं और बाकी जो इंग्लिश टे बगरा जो भी अलग उसे मटेर लगता है उसके लिए मैं प्रॉपर मैसेज हैं और कमेंट्स महां पर बहुत जादा ही है मतलब हजारों की लिमिट में तो बहुत जादा दिक्कात हो रही थी मुझे रीट करने में पर मैंने बहुत जादा लोग की कमेंट रीट करे हैं जिनके नहीं हो पाए है वो जादा निराशना हूँ क्योंकि बहुत फॉलो नहीं कर रहा है, वो जाके कर सकता है, क्योंकि आगे आने आने वीडियो में बहुत सारी गिववे होंगे, तो आप लोग लिए बहुत जादा बैनिफेट होंगे, तो अब बात करते हैं कि जीता कौन है, तो गाइस, इंस्टाग्राम पे जीते हैं, वो है मयंक किसरी, बहुत टाइम से फॉलो कर रहे हैं, मताब फेस्जूक पे भी है, इंस्टाग्राम पे भी है, काफी नीट भी है उने इस बैट की, तो जो नए बैट है उनको मिलेगा, और मताब यूसर ने में दिखा दूंगा साइड में उनका, और वो वीडियो मेरी देखते हैं, तो यहां पर दिखा दूंगा साइड में, तो वो भी अगर वीडियो देख रहे हैं, तो मुझे जरूर कॉंटेक्ट करें, इंस्टाग्राम पे मेरे, या फिर मुझे अधर प्लैट्पॉम पे जहां पर भी वो सही समझे, क्योंकि यूटूब पर कोई मैसेज का आप्शन नही पर देख जितना मेरे हाथ में होगा, उतना मैं आप लोग लिए जरूर करूँगा, और ऐसा नहीं है कि यह सिर्फ एक गिववव है, मैं चाहता हूँ कि बहुत लोग आगे बढ़े, मुझे पता है कि बहुत लोग अफॉर्ट नहीं कर पा रहे हैं, जिनके बहुत सारे कमे में जरूरी होता है बैट तो इसलिए मैंने बैट के लिए वह जादा बाते करी हैं और उन्होंने में अच्छा मेल भी आए कि हम लोग जल्दी बेजेंगे तो मैं चाहता हूं कि आगे आने वाली वीडियो में बहुत एक अच्छा मेगा गीववे करूं तो बहुत जादा बै करेंगे और होप की आपको आगे कोई दिक्कत ना हो जितना हो पाएगा है तुम्हारा गवाताम भाई करेंगा जरूर चलिए कैस अब इस वीडियो को ही एंड करता हूं कि सुबह के साथे चार बज रहे हैं और मुझे नींद आ रही है बट एक टेंशन से मेरी नीदी रही कि इस यह बट आप डोब सो नीपा रहे हूं जब ही मैं कैमरे से बात करता है तो मुझे रखता है कि आप लोग मेरे साथ हो तो अच्छा लगा मुझे व्लॉग शूट करके और पहली बार प्र अपने घर पर शूट कर रहा है अपने रूम पर शूट कर रहा हूं पहले नह बताना है कि जो मैंने पर शूट कर रहा है फ़राल बेश्य नहीं जी बतादी नहीं तोड़ बनाने का सोच आथा था याicate झालोग बताने किसे साइस तो बसक् ाल खव सिरी तूधी का hectis तो मुझे से लगज एना रहा है किảम जोई तूद्टी आप आप अलिए ढर भाओ उताने करना वोट लिसे ऐट निए करने बोल लो मिर होता आप अनुस बहुत लोक बॉलत बहुत बहुत लोग बुछ 2 कॉसिर कोई आवाज ही नहीं है थोड़ दिर पहले कुट्टे भोग रहे थे जस्ट बहुत आवाज आ रही थी बट पद नहीं कि आवाज दे शूट करना चालू करा वो भग गये साथ मेरी आवाज इतनी खराब है वो सॉरी तो अभी इस वीडियो को यह एंड करता हूं और हाँ जो मुझे पता है कि बहुत बुरा लगता है जब एक खौयश होती है कि कोई नया बैट मिले कोई बात ही आगे जरूर नई खौयश पूरी होगी तो इस वीडियो के हैंड करता हूं जब तक ध्यान टेकना और किरकेट ज़रूर खेलना बाई